नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं इस प्रश्न के साथ। प्रश्न है कि नागोर्नो काराबाख विवाद पर प्रकाश डालें। और यह जो प्रश्न आपसे पूछा गया है यह संबंधित है आज के संपादकीय से। आज तीन संपादकीय महत्वपूर्ण हैं, जिसमें पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है A slim Stimulus, इसे लिया गया है the Hindu newspaper से और यह संपादकीय हाल ही में सरकार द्वारा घोषित तिहत्तर हजार करोड़ रुपए के प्रोत्साहन पैकेज पर आधारित है। इस विषय पर कल के संपादकीय में विस्तार पूर्वक चर्चा की जा चुकी है। वहीं दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है Crisis in Caucasus, इस संपादकीय को भी लिया गया है the Hindu newspaper से और यह संपादकीय GS paper सेकेंड में इंटरनेशनल रिलेशन के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। वहीं तीसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है 100% Failure, इसे लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से और यह संपादकीय GS Paper थर्ड में इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। अब इन संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा करने से पूर्व यह देखते हैं कि कल जो प्रश्न पूछा गया था उसका सही जवाब क्या है। कल का प्रश्न है कि राजकोषीय घाटे में वृद्धि तब अच्छी है जब कम हो रहा हो। ए राजस्व घाटा, बी पूंजीगत घाटा, सी ए और बी दोनों और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है ए राजस्व घाटा। देखिए, हमें यह पता है कि राजकोषीय घाटे का अर्थ है कि सरकार के आय की तुलना में सरकार के व्यय की अधिकता, मतलब सरकार की जो आय है उसकी तुलना में सरकार के व्यय की अधिकता। तो अगर राजकोषीय घाटे में वृद्धि हो रही है और उसके साथ-साथ राजस्व घाटे में कमी हो रही है, तो इसका अर्थ है कि सरकार के पूंजीगत व्यय यानी कि कैपिटल एक्सपेंडिचर में वृद्धि हो रही है। मतलब अवसंरचना संबंधी क्षेत्रों में सरकार के द्वारा निवेश किया जा रहा है, जो एक सकारात्मक संकेत है। तो यही कारण है कि मौजूदा अर्थव्यवस्था की स्थिति में यह बात कही जा रही है कि सरकार राजकोषीय घाटे की चिंता ना करते हुए निवेश पर ज्यादा से ज्यादा बल दे। चलिए बढ़ते हैं हम अपने आज के पहले संपादकीय की ओर, जिस पर हमें चर्चा करनी है। पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है Crisis in Caucasus, का आधार है आर्मेनिया अजरबैजान के बीच में चल रहा विवाद, और इस विवाद का कारण है नागोर्नो काराबाख स्वायत्त क्षेत्र।
यह स्वायत्त क्षेत्र स्थित है दक्षिण पश्चिम अजरबैजान में और यह एक पहाड़ी क्षेत्र है। वहीं आर्मेनिया की अंतर्राष्ट्रीय सीमा से नागोर्नो काराबाख की दूरी है 50 किलोमीटर। अब एक नजर इस मानचित्र पर डालते हैं। तो यहां पर यह अजरबैजान है, यह आर्मेनिया, और हम यह देख रहे हैं कि अजरबैजान के साथ जो सीमाएं सट रही है वो किनकी किनकी, रूस की, जॉर्जिया की और ईरान की। वहीं अगर हम आर्मेनिया की बात करें तो आर्मेनिया के साथ जो सीमाएं सट रही है वो किनकी, जॉर्जिया की, तुर्की की और ईरान की। अगर आर्मेनिया और अजरबैजान की बात करें तो यह काकेशियन क्षेत्र में स्थित है। काकेशियन क्षेत्र यह काला सागर और कैस्पियन सागर के बीच में स्थित है और इस क्षेत्र में जो महत्वपूर्ण देश हैं वे हैं आर्मेनिया, अजरबैजान, जॉर्जिया और रूस का दक्षिणी हिस्सा। वहीं आर्मेनिया की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार क्या है? कृषि, खनिज संसाधन, दूरसंचार और पनबिजली। और यहाँ के लोगों का जो मुख्य धर्म है वह क्या है? वह है ईसाई। अगर अजरबैजान की बात करें तो इसकी अर्थव्यवस्था का आधार है तेल एवं गैस का निर्यात। अजरबैजान तेल एवं गैस का मुख्य निर्यातक है किनके लिए? यूरोप और मध्य एशिया के लिए। और यहाँ के लोगों का जो मुख्य धर्म है वह क्या है? वह है इस्लाम। आइए अब यह देखते हैं कि नागोर्नो काराबाख से संबंधित जो विवाद है वह आखिर है क्या। तो इस विवाद की शुरुआत होती है कब? स्टालिन की उस नीति से जिसके अंतर्गत स्टालिन ने नागोर्नो काराबाख को एक स्वायत्त क्षेत्र के रूप में सोवियत अजरबैजान को सौंप दिया और स्टालिन के इस निर्णय का विरोध किया सोवियत आर्मेनिया ने। तो यहां पर जो यह सोवियत शब्द का प्रयोग किया जा रहा है यह मुख्य रूप से क्या है? USSR, Union of Soviet Socialist Republic. और अजरबैजान और आर्मेनिया ये दोनों यूएसएसआर का हिस्सा थे। जब 1988 ईस्वी में यूएसएसआर में कमजोरी आने लगी तब उस समय नागोर्नो काराबाख की असेंबली ने आर्मेनिया में शामिल होने के लिए मतदान किया। तो इसके बाद इस क्षेत्र में नस्ली हिंसा प्रारंभ हो गई और 1991 ईस्वी में जब सोवियत संघ या यूएसएसआर विघटित हुआ तब नागोर्नो काराबाख स्वायत्त क्षेत्र में जनमत संग्रह करवाया गया और इस जनमत संग्रह में यह निर्णय लिया गया क्या कि नागोर्नो काराबाख एक स्वतंत्र क्षेत्र है। हालांकि नागोर्नो काराबाख स्वायत्त क्षेत्र में जो जनमत संग्रह कराया गया उस पर अजरबैजान ने अपनी सहमति नहीं दी और उसका विरोध किया।
तो इसके परिणाम स्वरूप आर्मेनिया और अजरबैजान में युद्ध प्रारंभ हो गया। आर्मेनिया ने क्या किया कि न केवल नागोर्नो काराबाख पर अधिकार कर लिया, बल्कि अजरबैजान शासित जो सात अन्य प्रांत थे उस पर भी उसने अपना अधिकार कर लिया और अधिकार करने के बाद इन प्रदेशों के स्वतंत्रता की घोषणा कर दी। हालांकि आर्मेनिया के द्वारा यह जो कार्य किया गया तो इसको वैश्विक स्तर पर अस्वीकार कर दिया गया। फिर उसके बाद आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच यह जो विवाद था, इस विवाद के समाधान के लिए उन्नीस सौ बानवे में, मतलब 1992 में Organisation for Security and Cooperation in Europe के अंतर्गत मिस्क ग्रुप का गठन किया गया और इन दोनों देशों के बीच शांति स्थापना के लिए रूस, अमेरिका और फ्रांस के द्वारा मध्यस्थता की गई। लेकिन मध्यस्थता के बाद भी इन दोनों देशों के बीच विवाद जारी रहा और यह विवाद फिर चरम पर दिखा 2016 ईस्वी में, जिसमें कि दोनों देशों की सेनाएं आमने सामने हुई और यह जो युद्ध हुआ था उस समय उसको संज्ञा दी गई फोर डे वार। वहीं यह जो विवाद है आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में नागोर्नो कराबाख क्षेत्र को लेकर, तो यह चिंताजनक इसलिए भी है क्योंकि इसमें बाह्य हस्तक्षेप है। और ये बाह्य हस्तक्षेप किस रूप में है? यह बाह्य हस्तक्षेप है तुर्की के रूप में और रूस और ईरान के रूप में। आइए जरा देखते हैं कि इनके क्या-क्या हित हैं। अगर तुर्की की बात की जाए तो तुर्की अजरबैजान को जिन आधारों पर समर्थन करता है वह है धार्मिक और भौगोलिक, और उसका उद्देश्य यह है कि काकेशियन क्षेत्र में आर्मेनिया के प्रभाव को सीमित किया जाए, इसीलिए तुर्की अजरबैजान का समर्थन करता है। उसके अलावा तुर्की के वर्तमान राष्ट्रपति जो एर्डोगन हैं, तो उनकी इच्छा यह है कि तुर्की का भू राजनीतिक प्रसार उस सीमा तक किया जाए जिस सीमा तक पूर्वी ऑटोमन साम्राज्य का क्षेत्र विस्तार था। और हमें यह पता है कि जो ऑटोमन साम्राज्य है उस ऑटोमन साम्राज्य का केंद्र कहां था? वह था कुस्तुनतुनिया में। और यह कुस्तुनतुनिया कहां पर स्थित है? यह कुस्तुनतुनिया स्थित है तुर्की में। तो तुर्की वर्तमान विवाद को, मतलब नागोर्नो काराबाख के विवाद को एक अवसर के रूप में देख रहा है। इसके अतिरिक्त तुर्की में बसे जो अजरी तुर्क हैं, तो जो अजरी तुर्कों की राष्ट्रीय प्रतिबद्धता भी इस समीकरण का एक महत्वपूर्ण पहलू है।
तुर्की के बढ़ते दखल और अजरबैजान द्वारा सीरियाई विद्रोहियों को, ध्यान दीजिएगा, अजरबैजान द्वारा जो सीरिया के विद्रोही हैं तो सीरियाई विद्रोहियों को आर्मेनिया के विरुद्ध इस्तेमाल के कारण यहां स्थिति गंभीर हो गई है और यह जो क्षेत्रीय विवाद है इसने एक अंतर्राष्ट्रीय स्वरूप ले लिया है। वहीं अगर हम बात करें रूस और ईरान की, तो हमने पहले ही यह देख लिया है कि दोनों देशों की सीमाएं इन दोनों देशों मतलब आर्मेनिया और अजरबैजान के साथ अलग-अलग रूप में इनकी सीमाएं सटती हैं। ईरान की सीमा आर्मेनिया और अजरबैजान दोनों से सटी हुई है, जबकि रूस की जो सीमा है वह अजरबैजान के साथ सटी हुई है। अगर आर्मेनिया रूस के संबंधों की बात करें तो पहली बात तो यह कि आर्मेनिया में रूस का सैन्य अड्डा है। वहीं आर्मेनिया सीएसटीओ मतलब कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन का एक सदस्य है और सीएसटीओ की स्थापना रूस के द्वारा की गई है। मतलब यह संस्था रूस की अगुवाई में कार्य करती है। इसकी स्थापना हुई है 2002 ईस्वी में और यह एक सैन्य गठबंधन है। आर्मेनिया और रूस के अलावा कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान और ताजिकिस्तान इसके सदस्य देश हैं। वहीं अगर हम ईरान के हित की बात करें तो ईरानी सीमा अजरबैजान से सटती है और ईरान यह चाहती है कि अजरबैजान का प्रभाव वहां काफी सीमित हो जाए, क्योंकि ईरानी सीमा की अगर हम बात करें ईरान के, तो उसके उत्तरी सीमा पर अजरबैजान में जो सोशल, जो सामाजिक प्रभाव है, वो प्रभाव ईरान की उत्तरी सीमा पर भी देखी जाती है। तो यही कारण है कि ईरान हमेशा से यह चाहता है कि अजरबैजान का प्रभाव उसकी सीमा पर काफी सीमित रहे। वहीं आगे कि अगर विवाद में वृद्धि होती है, मतलब आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में विवाद में वृद्धि होती है, तो फिर सीएसटीओ समझौते के अंतर्गत आर्मेनिया आर्टिकल 4 के द्वारा रूस से मदद की अपेक्षा करेगा। और अगर रूस आर्मेनिया की मदद करता है तो फिर यह विवाद रूस और तुर्की के बीच में बदल जाएगा। और हमें यह पता है कि तुर्की नाटो का सदस्य है। तो मतलब अब यहां पर यह है क्या कि अगर यह विवाद रूस और तुर्की के बीच में बदलता है तो फिर इसका क्या प्रभाव, क्या यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कुछ प्रतिक्रियाएं देखने को मिलेंगी? हालांकि यह एक संभावना है। अभी जो मौजूदा विवाद चल रहा है उसके अंतर्गत अगर हम अंतर्राष्ट्रीय प्रक्रिया की बात करें तो हमें यह पता है कि अमेरिका, ईरान, रूस, फ्रांस और जर्मनी समेत कई अन्य देशों ने नागोर्नो काराबाख स्वायत्त क्षेत्र को लेकर आर्मेनिया और अजरबैजान, इन दोनों के बीच जो अभी विवाद चल रहा है उसके तत्काल समस्या ढूँढने की बात की है इन्होंने और इन दोनों देशों को युद्ध विराम के नियमों का पालन करने और जल्द से जल्द इस मामले को वार्ता के माध्यम से सुलझाने का आह्वान किया है। वहीं हमें यह भी पता है कि रूस सीरिया, यूक्रेन और लीबिया में जो संघर्ष चल रहा है उसमें रूस शामिल है। तो रूस ये चाहता है कि अभी कोई नया मोर्चा ना खुले, मतलब नए मोर्चे ना खुले, उसके प्रति रूस सचेत है। यही कारण है कि रूस ने दोनों पक्षों को, मतलब आर्मेनिया को और अजरबैजान, इन दोनों पक्षों के मध्य शांति स्थापित हो उसके लिए रूस ने प्रयास प्रारंभ किया है। वहीं अगर हम इस विवाद के परिप्रेक्ष्य में भारत को देखें तो भारत का संबंध अजरबैजान और आर्मेनिया दोनों से अच्छा रहा है। हालाँकि आर्मेनिया का पलड़ा थोड़ा भारी है। आर्मेनिया के साथ द्विपक्षीय सहयोग में काफी बढ़ोतरी हुई है और उसका कारण यहाँ पर यह है कि अजरबैजान, पाकिस्तान और तुर्की, यह जो गठबंधन है, इस गठबंधन के प्रति संतुलन के रूप में भारत आर्मेनिया के साथ सहयोग स्थापित कर रहा है। वहीं अगर अजरबैजान की बात करें तो international north south transport corridor, जिसके अंतर्गत जहाज, रेल और सड़क मार्ग के नेटवर्क का विकास किया जा रहा है, तो इसमें भारत और अजरबैजान दोनों शामिल हैं। लेकिन यहाँ पर एक बात उल्लेखनीय है कि अजरबैजान का नजरिया कश्मीर मुद्दे पर पाकिस्तान के समान है और उसका कारण यह बताया जाता है कि अजरबैजान तुर्की का समर्थन चाहता है और कश्मीर मुद्दे पर तुर्की पाकिस्तान का समर्थन करता है। तो यही कारण है कि अजरबैजान भी कश्मीर मुद्दे पर पाकिस्तान का समर्थन करता है। वहीं आगे अगर हम निष्कर्ष रूप में बात करें तो दोनों पक्षों को शांति स्थापित करने के प्रयास प्रारंभ कर देने चाहिए, क्योंकि इससे पूर्व जब भी इस तरह के विवाद हुए हैं तो उसमें नस्ली हिंसा देखी गई है और लाखों लोग शरणार्थी जीवन जीने को मजबूर हुए हैं। तो इस क्षेत्रीय तनाव को कम करने के लिए अजरबैजान, आर्मेनिया और कराबाख विद्रोही वो जल्द से जल्द युद्ध विराम की घोषणा करें और इसके समाधान के लिए कूटनीतिक वार्ता को एक महत्वपूर्ण उपकरण के रूप में स्वीकार करें। तो इस प्रकार पहले संपादकीय के द्वारा हमने नागोर्नो कराबाख से संबंधित विवाद को विस्तार पूर्वक समझा। अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है 100% फेल्योर। और इसका आधार क्या है? इसका आधार है दिल्ली विश्वविद्यालय का नामांकन कट ऑफ।
दिल्ली विश्वविद्यालय में अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के लिए नामांकन की प्रक्रिया चल रही है और इस नामांकन प्रक्रिया के अंतर्गत जो फर्स्ट कट ऑफ है उसको जारी किया गया और यह कट ऑफ कितना है? 100%। अगर कट ऑफ के निर्धारण के आधार की बात करें तो यह निर्धारित किया जाता है किसी छात्र के 12वीं कक्षा में जो विषय हैं उन विषयों में से चार ऐसे विषय हैं जिसमें कि उसने सबसे अच्छा अंक प्राप्त किया है, तो उसके आधार पर कट ऑफ का निर्धारण किया जाता है। अब देखें कि इस वर्ष सीबीएसई बोर्ड में पंचानवे प्रतिशत से ज्यादा अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या कितनी है? अड़तीस हजार छह सौ छियासी, और ये पिछले वर्ष की तुलना में यह संख्या दुगनी है। तो अब ये जो उच्च कट ऑफ जो दिल्ली विश्वविद्यालय के द्वारा जारी किया गया है, आखिर उसका कारण क्या है? तो देखें उसके कारण। पहली बात तो ये कि नामांकन सीट की तुलना में आवेदकों की उच्च संख्या है। इस वर्ष दिल्ली विश्वविद्यालय में जो सत्तर हजार सीट है उसकी तुलना में साढ़े तीन लाख आवेदन प्राप्त किए गए हैं। वहीं दूसरी बात कि बारहवीं कक्षा में जो परीक्षा का मूल्यांकन है उस मूल्यांकन में कमी है। तो मूल्यांकन में कमी का मतलब यहां पर यह है कि विभिन्न बोर्डों के बीच में एक प्रतिस्पर्धा सी है ज्यादा से ज्यादा अंक देने की छात्रों को। उसके अलावा कट ऑफ को इसलिए ज्यादा रखा जाता है ताकि ओवर एडमिशन को रोका जाए, क्योंकि हमें यह पता है कि नामांकन का कट ऑफ जितना उच्च होगा उतने ही हर एक कट ऑफ पर छात्रों की संख्या घटती चली जाएगी। उसके अलावा गुणवत्ता युक्त विश्वविद्यालय की कमी है देश में। अब देखें क्या है कि अगर गुणवत्ता युक्त विश्वविद्यालय की कमी होगी तो छात्र दिल्ली सहित अन्य जो बड़े शहर हैं वहां के शिक्षण संस्थानों की ओर आकर्षित होंगे। अब उसका कारण देखें क्या है, उसका कारण है अवसंरचना, चाहे वो अकादमिक अवसंरचना हो चाहे वो भौतिक अवसंरचना हो। दूसरा कि जो इस तरह के विश्वविद्यालय हैं वहां पर एक्स्ट्रा करिकुलम होते हैं, आर्थिक क्रियाकलाप करवाए जाते हैं, फिर वहां पर स्कॉलरशिप की व्यवस्था है और बच्चे के व्यक्तित्व का विकास होता है इस तरह के बड़े विश्वविद्यालयों में। और फिर इन विश्वविद्यालयों से पढ़कर निकलने वाले जो छात्र होते हैं उनके समक्ष बेहतर रोजगार उपलब्ध रहता है या बेहतर रोजगार की उपलब्धता की संभावना बनी रहती है। अब अगर हम समाधान को प्रस्तुत करने की बात करें तो हम यह कह सकते हैं कि सरकार, चाहे वह केंद्र की सरकार हो या राज्यों की सरकार हो, तो दोनों सरकारों के द्वारा सार्वजनिक शिक्षा में ज्यादा से ज्यादा निवेश किया जाए। उसके अलावा संपूर्ण देश में मौजूद जो शिक्षण संस्थाएं हैं उन शिक्षण संस्थानों में अकादमिक अवसंरचना को मजबूत किया जाए।
वह इसलिए क्योंकि यह आवश्यक है कि राष्ट्रीय स्तर का पाठ्यक्रम हो, यह आवश्यक है कि स्तरीय सीखने सिखाने की एक प्रक्रिया हो। उसके अलावा 12वीं कक्षा की जो परीक्षा होती है तो उसके मूल्यांकन की भी समीक्षा होनी आवश्यक है। साथ ही नई शिक्षा नीति 2020 के उचित एवं त्वरित क्रियान्वयन की भी आवश्यकता है। वहीं अगर नई शिक्षा नीति 2020 के कुछ प्रमुख प्रावधानों पर गौर करें तो हम यह पाते हैं कि इस नई शिक्षा नीति के अंतर्गत कुछ अच्छी व्यवस्थाएं हैं, जैसे 2035 तक साढ़े तीन करोड़ अंडर ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट और डॉक्टरल सीट को जोड़ने की बात की गई है। उसके अलावा शिक्षण संस्थानों को यह अनुमति है कि वह नए कोर्स और प्रोग्राम को प्रारंभ कर सकें। पहले यह व्यवस्था नहीं थी, मतलब यह कि यूजीसी के अंतर्गत शिक्षण संस्थान इस तरह के कार्य नहीं कर सकते थे। इसके अतिरिक्त उच्च शिक्षण संस्थान अतिरिक्त व्यय करें, इसके लिए यह बात कही जा रही है कि इनके द्वारा जो व्यय हो वह जीडीपी का 6% हो। उसके साथ ऑनलाइन एवं ओपन डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम के प्रोत्साहन देने की भी बात कही गई है। साथ ही साथ विश्वविद्यालयों में नामांकन के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा प्रणाली या कॉमन एंट्रेंस सिस्टम के प्रावधान भी इसमें शामिल है। तो अगर संपूर्ण देश में शिक्षा के स्तर पर अगर हम समानता चाहते हैं तो उसके लिए यह आवश्यक है कि लैंगिक, क्षेत्रीय, वर्ग और जातिगत इन आधारों पर छात्रों के साथ किसी प्रकार का कोई भी भेदभाव ना हो। तो इस प्रकार हमने दूसरे संपादकीय के अंतर्गत शिक्षा व्यवस्था में जो मौजूद विसंगतियां हैं उन विसंगतियों पर हमने एक नजर डाली और उसके लिए क्या उपयुक्त समाधान हो सकते हैं उस पर भी हमने चर्चा की। अब एक नजर आज के प्रश्न पर। प्रश्न है कि निम्न में से कौन स्थल रुद्ध देश है? विकल्प है A Armenia, B Azerbaijan, C Iran और डी रूस। कमेंट सेक्शन में आपके जवाब का इंतजार रहेगा। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.